आजकल बागवान साथियों और जो किसान है, जो प्लांटेशन कर रहे हैं, उनके मन में एक सवाल आता है कि पार्टियाँ किस तरह से लें, जो सेब के लिए हम पार्टी लेते हैं। आजकल लोग पार्टी लेने से पहले काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। कई पार्टियों में बीमारियाँ रहती हैं और कई पार्टियों में कुछ दूसरी प्रॉब्लम्स रहती है। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि आपने पार्टी का चुनाव किस तरह से करना है। आप सभी बागवान साथियों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो हम आपको बताएँगे कि जब आप पार्टी लेने जाते हैं, कहीं भी किसी भी नर्सरी से आप पार्टी लेते हैं तो किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले आप पार्टी की तने को ना देख के उसकी जड़ें चेक करें। यहाँ देखिए हमने कुछ पार्टी बेटा रूट नर्सरी जो है उनसे ली हुई है। इसके अगर आप रूट्स देखेंगे, देखिए कितनी फ्रेश रूट्स है इसकी, आप देख सकते हैं। ये एक साल की paulty अगर मैं इसको अलग से रखूँ यहाँ पे तो आप देख सकते हैं इसमें कितने सारे रूट्स हैं और ये कितने हेल्दी रूट्स हैं। आप यहाँ देख सकते हैं अगर आप इसको तोड़ेंगे भी। इस तरह से रूट्स को तोड़कर चेक करें कि रूट हरी है। और इस बात का विशेष ध्यान रखें कि रूट में किसी तरह का गंठिया रोग, जैसे हम निमाटोड कहते हैं, निमाटोड की प्रॉब्लम बिल्कुल भी ना हो। और जो मेन प्रॉब्लम एक और रहती है जड़ों में, जड़ों का जो ये ये वाला ट्रंक होता है मेन, इसे देखिए आप, ये जो ट्रंक रहती है इसमें एक बीमारी रहती है जिसका नाम है क्राउन गाल। उसमें क्या होता है, क्राउन यानी कि जो राजा का मुकुट होता है उसकी तरह, क्राउन की तरह छोटे-छोटे गोले बन जाते हैं मुकुट की तरह, जो इस ट्रंक में रहते हैं यहाँ पे। तो जिसमें, जिस भी पौधे में या जिस भी paulty में क्राउन गॉल की प्रॉब्लम हो, आप उसे बिल्कुल ना खरीदें, क्योंकि क्राउन गाल का जो बैक्टीरिया रहता है वो काफ़ी तेज़ी के साथ मिट्टी में स्प्रेड होता है और आपकी सारी मिट्टी को ख़राब कर देता है और वहाँ पे आपका बगीचा तैयार करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ये देखिए, मैं आपको और भी paulty बताता हूँ किस तरह का इसका रूट जोन है, कितना अच्छा रूट जोन इन paulty का। आप देख सकते हैं इस paulty में कितने रूट्स है और ये सारे रूट्स बहुत ही हेल्दी रूट्स है। ये देखिए आप, जब भी आप पार्टी लेने किसी नर्सरी जाते हैं तो रूट्स ज़रूर चेक कर लें अपने, और ध्यान इन्हीं सभी बातों का रखें कि उसमें नीमाटोड की प्रॉब्लम ना हो। नीमाटोड पे हमारा एक वीडियो आएगा, हम उसमें डिटेल में आपको बताएंगे कि नीमाटोड क्या होता है। मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, नीमाटोड एक गंठिया रोग होता है जिसमें गांठें सी बन जाती हैं, लेकिन आपको नीमाटोड पहचानना आना चाहिए होता है, क्योंकि राइजोम भी नीमाटोड की तरह होता है।
हम्म, तो निमेटोड क्या होता है, जैसे ये आपकी एक जड़ है, इसमें गांठें बन जाएगी और वो गांठें इसके चारों ओर इस तरह से चारों ओर इसके बनेगी, इस तरह से गांठें बन जाएगी इसके चारों ओर। लेकिन राइजोम में क्या होता है कि उसकी जो गंठिया होती है वो एक साइड को दाना सा बन के ऐसा लटक, उसको आप ऐसे तोड़ के अलग भी कर सकते हैं। अगर राइजोम हो आपकी जड़ में तो वो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है आपके plant में। लेकिन अगर वो चारों ओर फैला हो वो गांठ उस जड़ के, जैसे इस जड़ के अगर वो चारों ओर इस तरह से राउंड में फैली हुई वो गांठ हो तो वो निमाटोड होगी। और निमाटोड जो है ये काफ़ी खतरनाक बीमारी आपके लिए है। निमाटोड जिस भी पेड़ में हो, आप मोस्टली उस पेड़ को ना लगाएँ या उसको पूरी तरह से उस मान लो यहाँ पे आपका इस टाइम इस जड़ में यहाँ पे निमेटोड है, तो आप इसको यहाँ से कट करके उस निमेटोड को हटा के कहीं दूर और डिकम्पोज करें या उसको डिस्ट्रॉय करें, किसी भी तरह से आप कर सकते हैं। तो बाकी जो क्राउन गाल है, मैं हम क्राउन गाल पे भी हमारा वीडियो आएगी, क्राउन गाल क्या होता है, ये कैसे होता है, हाँ, इसको कैसे इसके जो प्रिकॉशंस लेने होते हैं और कैसे इसको क्योर किया जाता है, इस पर भी हमारी वीडियो आएगी अभी, तो उसमें हम बताएंगे। तो इस तरह से आपने रूटों का चुनाव करना है। ये देखिए ये बिल्कुल कितना फ्रेश है ये पौधा, आप यहाँ पे इसका रूट देख सकते हैं कितने साफ़ है ये। ये देखिए यहाँ पे हमने लगाए हुए हैं इस तरह से। तो रूट्स का चुनाव करते वक्त बहुत ध्यान रखें आप, क्योंकि हम देखते हैं हमें बहुत सारी क्वेरी आती रहती है ग्रुप पे कि हमारे क्राउन गाल वो क्राउन गाल की प्रॉब्लम आ रही है, तो किस तरह से इसको क्योर किया जाए, क्या हम इन प्लांटों को लगाएं या ना लगाएं। लेकिन कई लोगों ने plant खरीद के रखे हैं, बल्क में plant खरीदे हैं, तीन चार सौ plant खरीदे हुए हैं, बट उसमें क्राउन, क्राउन गाल की प्रॉब्लम है, तो उसका क्या सल्यूशन है। तो सबसे पहले तो आप बागवान साथियों इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जैसे हमने बताया आपको कि किन किन बातों का आपने ध्यान रखना है, तो उस तरह के plant आप बिल्कुल ना लें। Plant भले ही थोड़ा महंगा लें, सस्ते के चक्कर में ना पड़े। हमने भी लास्ट ईयर सस्ते पॉटियाँ ली थी और सारी फेंकनी पड़ गई थी, उसमें सब में प्रॉब्लम थी। बाद में जब हमने चेक किया, जब हम प्लांटिंग कर रहे थे, तो बहुत नुकसान हो गया था हमारा भी। तो आप भी ध्यान रखें। तो बाकी हम आपके लिए निमाटोड और क्राउन गॉल पे एक वीडियो लेके आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही बागवान साथियों, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। Thank you.